नमस्कार किसान भाईयों प्रशी फाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राशी आपके साथ आईए देखते हैं मध्य प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या दाम रहे शुरुवात करते हैं भुपाल की मंडी के साथ जहां पर प्या चौदा सो एकतर रुपे रहे इसके अलावा दिन्डोरी की मंडी की बात करें तो हाँ अब बात कर लेते हैं मध्य-प्रदेश की मंदसौर मंडी की जहाँ पर लहसुन के आवक रही और लहसुन के दाम तिरासों के आसपास रहे इसके लाबा बात कर लेते हैं उजेन की मंडी की जहाँ पर सभी फसलों की आवक रही तो वहीं आलू के दाम यहाँ पर 1107 रुपे रहे इसके लावा मौडल दर भी आलू की 1107 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की दमोहो मंडी की जहाँ पर मूं के भाव 5,485 रुपे तक रहे इसके लावा मॉडल दर यहाँ पर 5400 रुपे पर रही अब आत कर लेते हैं मध्य प्रदेश की धार मंडी की जहाँ पर यहूं के भाव 1975 रुपे रहे इसके लावा मंदला की मंडी में येहूं के भाव 1901 रुपे रहे, मसूर के भाव यहाँ पर 5420 रुपे रहे, बठरी के भाव 3321 रुपे रहे, धान के भाव 1450 रुपे रहे, तो वहीं उड़त के भाव 5000 रुपे रहे, गुली के भाव 4000 रुपे रहे, तुवार अरहर के भाव अर अंडी के भाव 45 रुपे पर रहे इसके लावा मध्यप्रोदेश की इन दौर मंडी की बात करें तो यहाँ पर प्यास के दाम 2140 रुपे रहे लहसुन 1847 रुपे के भाव पर बिका इसके लावा गेहूं के दाम 1980 रुपे पर रहे तो वहीं रतलाम की मंडी में डॉलर चने की आवक रही इसके लावा यहाँ पर गेहूं के भाव 2190 रुपे तक रहे अलिराजपुर की मंडी में गेहूं के भाव 1800 रुपे रहे इसके लावा गुली के भाव तीन हजार रुपे के आसपास रहे तो वहीं चने के भाव 4500 रुपे रहे मुंगफली के भाव 5000 रुपे रहे आमचूर के भाव यहाँ पर 10,000 रुपे तक रहे ठीकमगर की मंडी में गेहूं के भाव 1975 रुपे पर रहे नर्सिंगपुर की मंडी में तुवर के भाव 3300 रुपे रहे, गुड के भाव 2625 रुपे रहे इसके लावा बात कर लेते हैं मध्यप्रदेश की मुरयना मंडी की जहाँ पर गेहुं के भाव 2021 रुपे रहे सरसु के भाव 4510 रुपे रहे, कुमहडा के भाव 300 रुपे रहे, मुंग के भाव 5845 रुपे रहे तो वहीं पर लौकी के भाव 300 रुपे पर रहे इसके लावा जबलपुर की मंडी की बात कर लेते हैं जहाँ पर गेहूं की फसल 1950 रुपे के दाम पर बिकी तो किसान भाईयों ये रहा आज का मध्य प्रदेश का मध्य भाफ अपडेट क्रशी से जुड़ी और भी खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहें क्रशी फाई के साथ धनेवाद